सब्सक्राइब कीजिए इहंदी उर्दू शैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को हमारे टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अगर आपको उसमें स्विच करना है एक स्वीकर से दूसरे स्पीकर में अगर आपको स्वीच करना है shortcut key की मदद से quickly इस वीडियो में मैं आपको बताने हो लूँ तो जैसे के for example मान लीजे अगर आप कोई Bluetooth speaker भी यूज करें आपके laptop में अगर आपको quickly switch करना है आपके laptop के inbuilt speaker में इसके लिए आपका पहले तो आपका Bluetooth speaker आपके laptop से disconnect करना पड़ेगा तब जाके आपका inbuilt laptop speaker आप यूज कर सकते हैं मगर एक third party tool की मदद से आपको यह सब चीज करनी की ज़रूद नहीं पड़ीगी आप quickly shortcut key की मदद से ही जो है आप अपने inbuilt speaker में switch कर पाएंगे तो सबसे पहले हम वो टूल को download और install कर लेंगे तो कोई भी एक browser आप अपने PC में open कीजिए और यहाँ पे Google में search कीजिए दोसो sound switch for Windows 10 इस तरही के से सर्च कीजिए और internet कीजिए और यहां पर इसकी जो फर्स्ट लिंक है दोसो इसको open कीजिए और यहां से यह website में से जो है दोसो आप यह आप को download कर सकते हैं यहां पर देख सकते हैं उस पर राइट क्लिक कीजिए यहां पर इसकी कुछ settings वगिरा है आपको सब में पहले वह complete कर लेना है तो जैसे आप settings में जाएंगे दोसों आपको यहां पर जो है दोसों playback और recording दो sections मिल जाएंगे आप यहां पर देख सकते हैं और उसके नीचे के side आप यहां पर देख सकत देना है उसके बाद आगर आपको कोई भी एक दूसरे audio device में switch करना है तो आप अपने shortcut की प्रेस कीजिए जैसे कि मैं प्रेस कर रहा हूं आप यहां पर देख सकते हैं वह automatically अपने आपी switch हो रहा है इसी तरी के सेम recording में भी आपको करना है जितने भी options है आप उसको select कीजिए और recording के लिए जो अलग shortcut की यहां पर दी गई भी है आप यहां पर देख सकते हैं आप इसको भी shortcut की कूछ चेंज करना चाहरे तो आप यहां पर कर सकते हैं उसके बाद जो तो और यहां पर profile है अगर आपको यह profile है यहां पर create कर सकते हैं इस तरीके से यहां पर कुछ settings वग रहा है दोस्तों आप यहां पे देख सकते हैं तो यह काफी useful सा software होगा दूस्तों उन लोगों के लिए जो आपने Windows 10 में जो दूस्तों multiple IDO devices जो है connect करके use करते हैं तो उनको switch करने में अगर problem हो रही है वो लोग जो है इस वीडियो में बताने के लिए easy सा और simple सा वीडियो है वीडियो पसंद आगई हो तो लाइक कीजिए share कीजिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए अगर आपको इस वीडियो के related और भी कुछ dots है तो आप अपने dots और comment section में clear कर सकते हैं मिलते हैं दोस्तों इसी तरह के और भी interesting videos के साथ ताइंक यू